नमस्कार साथियों, हमारे YouTube channel Apka Dost में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, एक और मज़ेदार कहानी लेकर आए हैं, एक पेड़ दो मालिक। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिए, इस वीडियो में आपके लिए बहुत मज़ा आएगा। और दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको ऐसे ही हमारी वीडियो देखने को मिल सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बीरबल अक्सर अपनी चतुराई से बादशाह अकबर का दिल जीत लेते थे। दरबार में आए मुश्किलों से मुश्किल समस्याओं का बीरबल चुटकी में हल निकाल लेते थे, इसलिए अकबर बीरबल से बहुत खुश रहते थे। परिश्रम करने के बाद हर कोई फल की इच्छा रखता है, लेकिन कुछ लोग बिना परिश्रम के ही छलपूर्वक दूसरे की चीज़ों को हासिल करने की कोशिश में रहते हैं। ऐसे लोगों का अंजाम भी बुरा ही होता है। अकबर बीरबल के किस्से में आज आपको बताएंगे ऐसी कहानी के बारे में जिसमें एक आम के पेड़ पर दो लोग मालिकाना हक जमाते हैं, लेकिन पेड़ का असली मालिक कौन है, इसका पता लगाने का काम अकबर अपने नवरत्नों में एक बीरबल को सौंपते हैं। जानिए कैसे बीरबल हमेशा की तरह अपनी चतुराई से पेड़ के असली मालिक को ढूंढ लेते हैं। एक बार हमेशा की तरह बादशाह अकबर अपने दरबार में प्रजा की समस्या सुन रहे थे। दरबार में सभी लोग अपनी अपनी समस्याएं लेकर पहुंचे थे। इन्हीं में राघव और केशव भी अपनी समस्या के साथ दरबार आए थे। राघव और केशव दोनों पड़ोसी थे। इनकी समस्या यह थी कि इनके घर के बीच फलों से लबालब भरा हुआ एक आम का पेड़ था, जिस पर दोनों ही अपना मालिकाना हक जता रहे थे। राघव का कहना था कि यह पेड़ उसका है और केशव झूठ बोल रहा है। वही केशव का कहना था कि इस पेड़ का असली मालिक वह स्वयं है और राघव झूठ बोल रहा है। अब भला एक पेड़ के दो मालिक कैसे हो सकते हैं? पेड़ एक और मालिक दो की यह समस्या काफ़ी उलझी हुई थी, क्योंकि दोनों में से कोई भी हार मानने को तैयार नहीं था और राघव व केशव दोनों ही पेड़ पर अपना अपना हक जता रहे थे। ऐसे में अकबर ने दोनों पक्षों की बातें सुनी और बहुत सोच विचार करने के बाद यह मामला अपने नवरत्नों में से एक बीरबल को सौंप दिया।
बीरबल ने रचा नाटक। इस समस्या के समाधान के लिए और सच्चाई का पता लगाने के लिए बीरबल ने एक नाटक रचा। उसी दिन बीरबल ने दो सिपाहियों से कहा कि वो राघव घर जाएं और कहें कि उसके आम के पेड़ से आम चोरी हो रहे हैं। इसके बाद उन्होंने दो सिपाहियों को केशव के घर जाकर भी यही संदेश दिया। साथ ही बीरबल ने यह भी कहा कि संदेश देने के बाद वो घर के पीछे ही छिप कर देखें कि इस संदेश के बाद राघव और केशव की क्या प्रतिक्रिया रहती है। सिपाहियों ने बिल्कुल वैसा ही किया जैसा बीरबल ने कहा। दो सिपाही केशव के घर गए और दो राघव के घर, लेकिन उन्हें पता चला कि राघव और केशव दोनों ही घर में नहीं हैं। ऐसे में सिपाहियों ने उनकी पत्नियों को यह संदेश दिया कि पेड़ से आम चोरी हो रहे हैं। केशव जब घर आया तो उसने अपनी पत्नी से उसे आम के चोरी की बात बताई। यह सुनकर केशव ने कहा, अरे भाग्यवान, पहले खाना तो खिला दो, आम के चक्कर में अब क्या भूखा बैठा रहूं, और वैसे भी कौन सा भाई हमारा अपना है जो चोरी हो रही है तो होने दो। इतना कहकर केशव आराम से बैठकर खाना खाने लगा। लेकिन जब राघव घर आया और उसकी पत्नी ने उसे आम चोरी होने की बात बताई तो वह सुनते ही उल्टे पांव पेड़ की तरह भागा और उसकी पत्नी ने पीछे से आवाज़ लगाई कि अरे खाना तो खा लीजिए। राघव ने कहा, खाना तो सुबह भी खा सकता हूँ, लेकिन अगर आज आम चोरी हो गए तो मेरे पूरे साल की मेहनत पर पानी फिर जाएगा। सिपाहियों ने दोनों के घर के बाहर छिपकर यह सारा नज़ारा देखा और दरबार जाकर बीरबल को सारी बात बताई। फिर क्या हुआ, अगले दिन केशव और राघव दोनों दरबार में हाजिर हुए और दोनों के सामने बीरबल ने अकबर से कहा, जहां पनाह सारी समस्या की जड़ आम का पेड़ है, ऐसे में क्यों ना हम वो पेड़ ही कटवा दें, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। अकबर ने इस बारे में राघव और केशव से पूछा कि इस बारे में आप दोनों का क्या ख्याल है। इस पर केशव ने कहा, हुजूर आपकी हुकूमत है, आप जैसा कहेंगे मैं उसे चुपचाप स्वीकार कर लूँगा। लेकिन राघव ने कहा, मालिक मैंने सात साल तक इस पेड़ को सींचा है, आप भले ही इस पेड़ को केशव को दे दीजिए, लेकिन कृपा कहे कटवाएं ना, मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ। पेड़ को मिला सच्चा मालिक और झूठे को हुई सजा। केशव और राघव की बात सुनकर जब अकबर ने बीरबल की ओर देखा और कहा कि तुम्हारा क्या कहना है, बीरबल ने इसके बाद बीरबल ने अकबर को बीती रात का किस्सा बताया और कहा कि जहां पनाह पेड़ एक और मालिक दो। कल रात हुई घटना को देखते हुए इस बात के बाद यह साबित हो चुका है कि राघव ही पेड़ का असली मालिक है और केशव झूठ बोल रहा है।
पेड़ के असली मालिक का पता बहुत ही समझदारी से लगाने के लिए अकबर ने बीरबल को शाबाशी दी और साथ ही उन्होंने अपने हक के लिए लड़ने के लिए राघव को भी बधाई दी। अकबर ने चोरी करने और झूठ बोलने के लिए केशव को जेल में बंद करने का आदेश दे दिया। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल से जुड़ जाएं ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब और बेल के आइकन पर क्लिक करके वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।